So now Go Digit General Insurance Limited, आप देखिए आज लिस्टिंग हो चुकी है और 306 के प्राइसिंग पर क्लोजिंग हुई है। अगर आप देखें तो यहाँ पर ना जो प्रीमियम मिला था लिस्टिंग के टाइम, वहाँ से तो ऊपर उठाई है स्टॉक। ऐसे में क्या इसको होल्ड करना चाहिए या फिर बेच देना चाहिए इसको, यानी कि क्या वैल्यूएशन महँगी है। तो आज लिस्टिंग हुई है और चार्ट बहुत कुछ है नहीं। आज आपके पास जो प्राइसिंग है उससे ही आपको आगे चलना होगा। जैसे कि आज जो हाई है वो 315 के राउंड का है, तो वो हायर साइड उसको याद रखना। जब ये स्टॉक इस प्राइस को तोड़ेगा तो हायर साइड जाने की कोशिश करेगा। और जो लोअर साइड जो प्राइस सेट किया था वो किया था दो सौ अस्सी रुपये का। जब ये 280 का लेवल तोड़ेगा तो यहाँ पर जो है नीचे जाते हुए देखेगा। कितना जाएगा पता नहीं, कितना हायर साइड जाएगा ये भी नहीं पता। सीधी सी बात है क्योंकि एक ही कैंडल है हमारे सामने। बट बात कर रहे हैं वैल्यूएशन की, तो बताया जा रहा है कि गो डिजिट का स्टॉक जो है वो बहुत महँगा है, जो कि मैं आईपीओ टाइम पर कवर किया था कि इसके अंदर प्रीमियम आपको देखने को नहीं मिलेगा, शायद इससे दूर रहना ज़्यादा बेहतर है। तो मार्केट साइज अगर आप देखेंगे तो बहुत ही ध्यान देना होगा, क्योंकि आईपीओ जब आता है ना तो नंबर और या आंकड़े कह सकते हैं वो ठीक-ठाक नहीं आते अब तक के आईपीओ में देखा है। तो बड़ा ही ध्यान से देखना कि वैल्यूएशन कैसी है। तो यहाँ पर ना वो हम गलती नहीं करेंगे, हम सारी चीज़ें चेक कर चुके हैं और अब यहाँ पर जो है आपके सामने रखेंगे। आंकड़े सिर्फ और सिर्फ 2023 के 2024 के आंकड़े आपके सामने नहीं आए हैं। सो दैट 2023 के हिसाब से ही आप एक अनुमान लगा लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो अभी आपके सामने है, अब ये आंकड़ा कितना ठीक है ये तो नहीं पता, लेकिन जितना है मैं आपको बता रहा हूँ 2023 मार्च के हिसाब से 5885 करोड़ का सेल्स है गो डिजिट जनरल इंश्योरेंस का। अब आप काम तो जानते ही होंगे, आपने कभी ना कभी इसका यूज़ लिया ही होगा। हर तरीके का जो इंश्योरेंस है वो आप गो डिजिट के पास पाते हैं, ये ऑफर करते हैं अपनी तरफ से। तो यहाँ पर वाइड रेंज है और इसके बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। बट अगर आप देखेंगे नंबर्स पर तो एक्सपेंस उतने ही बड़े हैं जितने की सेल्स। मार्च 2023 का आंकड़ा फिर भी ठीक है, प्रॉफिटेबिलिटी में कंपनी थोड़ी सी लौटी है, बट अगर आप उससे पहले देखें तो सब बेकार। अच्छा, ये एक देखा गया है कि लिस्टिंग के टाइम ना, जब लिस्टिंग का टाइम होता है तो कंपनी कैसे भी करके प्रॉफिट में आई जाती है, वो पता नहीं, वो एक, एक क्या कहना है, एक बात है, अब वो फेक है या रियल है पता नहीं कितनी है, बट ठीक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 50 करोड़ रुपए का है, मार्जिन्स जो माइनस में थे वो प्लस वन परसेंट में लौट आए, अदर इनकम कुछ है नहीं। और यहाँ पर जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो आप देखेंगे डेप्रिसिएशन 15 करोड़ रुपए का हुआ है, ये भी ध्यान रखिए। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आपका 36 करोड़ रुपए बचा हुआ है और टैक्सेशन जो है वो जीरो ही चल रहा है, तो 36 करोड़ रुपए आपका यहाँ पर आपका टोटल प्रॉफिट बन जाता है, जो कि अर्निंग पर शेयर जो आपका माइनस चल रहा होता है वो सडनली आपका 2023 का जो रिजल्ट आता है ओवरऑल साल का वो प्लस में आता है। तो पॉइंट फोर्टी वन का जो ईपीएस है वो आपके सामने रखा जाता है। अब जो आपके सामने जो प्राइस है तीन सौ रुपये का, और यहाँ पर आप देखेंगे पॉइंट फोर्टी वन, अभी जो पॉइंट फोर्टी वन है, ये पॉइंट थर्टी नाइन के हिसाब से जो पी रेशियो है वो आपके सामने कैलकुलेटेड है, ठीक है। अराउंड आप ये समझिएगा पॉइंट फोर्टी वन है तो आपका 700 से 750 के भीतर भीतर यहाँ पर जो है आपका जो एक, एक यहाँ पर जो पी रेशो है वो यहाँ पर बनता है, ठीक है। पी रेशो इतना बनता है, 700 से 750 के बीच में पी रेशो है go digit इंश्योरेंस का। मोटा मोटा देखें तो 731 के अराउंड यहाँ पर जो है वो पी रेशो होगा। अब ये बाईस पॉइंट इकहत्तर का तो आपका इंश्योरेंस सेक्टर का जो एक इंडस्ट्री पी है वो बना हुआ है, उसके कंपैरिजन यहाँ पर जो है 731 का यहाँ पर जो है इंडस्ट्री पी देखने को मिल रहा है। ये तो वही बात होगी ना कि हैवी वैल्यूएशंस आपको देखने को मिल रही है, हैवी वैल्यूएशंस यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। बुक वैल्यू पर अभी नहीं जाऊँगा क्योंकि बुक वैल्यू अभी मुझे पता नहीं है, ठीक है, सिंपल सी बात है, बुक वैल्यू पर नहीं आए, बुक वैल्यू से काफ़ी गलतियाँ हो चुकी हैं, तो अभी शायद ये बुक वैल्यू जो है वो कैलकुलेटेड ना हो सही तरीके से, तो मैं बुक वैल्यू पर तो नहीं जाऊँगा। लेकिन फिर भी जो आठ का जो बुक वैल्यू है अगर मैं उसको देखूँ भी तब भी ये अपने जो इंडस्ट्री पीयर है ना, जैसे कि आपका S B I life insurance हुआ, आपका एल आई सी हुआ, आपका एच डी एफ सी हुआ, आई सी आई सी आई हुआ, और भी हैं, यहाँ पर उनके साथ यहाँ पर जो है वो बीट करता है। एट के अराउंड यहाँ पर जो है उनके साथ खड़ा है। ऐसा नहीं है कि उनसे कोई बहुत ज़्यादा ऊपर चल रहा है, इस बात को भी समझना ज़रूरी है, ठीक है। बट फिर भी एक बात मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर इन कंपनियों की जो प्रॉफिटेबिलिटी है, क्या go digit में वो प्रॉफिटेबिलिटी है? नहीं है। तो यहाँ पर उनके बराबर तो आप स्टैंड कर रहे हैं, बट प्रॉफिटेबिलिटी तो गायब है, जबकि ये कंपनियां कितनी प्रॉफिटेबिलिटी में है, तो वो एक बात आ जाती है। तो ऐसे में आपका प्राइस टू बुक वैल्यू काफ़ी महंगा है। तो कई मायने में स्टॉक अगर आप देखें तो काफ़ी महंगा आपको देखने को मिलेगा, बाई पी रेशियो आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, but by price to book value भी देखने को मिलेगा अगर ये बुक वैल्यू ठीक है तब भी। सीधी सी बात है, ये अपने को यहाँ पर समझ में आ रहा है। इन कंपनियों में और आपका go digit में अंतर क्या है भाई, ये टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा यूज़ नहीं है, लेकिन इनका और go digit में अंतर क्या है। भले ही go digit जो है वो आपका यहाँ पर जो है टेक्नोलॉजी बेस्ड यहाँ पर प्लेटफॉर्म है कि आप किधर भी बैठकर आप कर लेते हैं, लेकिन इनके जो मार्केट में एक पकड़ है, यानी कि L I C, S B I, H D F C, I C I C I और आपका यहाँ पर जो है न्यू इंडिया इंश्योरेंस और आपका यहाँ पर जनरल इंश्योरेंस, ये सब इनके ऑफिसेस हैं जगह जगह, हर सिटी के अंदर, लोकल सिटी के अंदर आपको ऑफिस देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जो है जो प्रीमियम क्लेम करते हैं ना, उसमें लोगों को दिक्कत नहीं होती। ये एक सबसे बड़ी बात आ जाती है। सो that ये एक ना बोनस पॉइंट इनके हाथ में है इन कंपनियों के, वो go digit के हाथ में शायद आपको देखने को ना मिले अगर मैं ठीक हूँ।
तो ये भी अंतर है। तो ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल बेकार है, यही सब कुछ है, इन्होंने टेक्नोलॉजी का यूज़ कर लिया। टेक्नोलॉजी का यूज़ करना अच्छी बात है, बट ये ख़राब नहीं है, इनकी पकड़ जो है वो इस टेक्नोलॉजी कंपनी की पकड़ में नहीं है, इतना यहाँ पर अंतर पड़ जाता है। तो यहाँ पर अगर आप इंश्योरेंस सेक्टर में देख रहे हैं तो आप न्यू इंडिया इंश्योरेंस या जनरल इंश्योरेंस आप देखिए, ये दो, दो स्टॉक जो कि पीएसयू हैं, इनका जो प्राइस टू बुक वैल्यू वो दो से भी बिलो है। अब आप बताइए, ये हाल चल रहा है इन स्टॉक्स का। मेरे ख्याल से आज नहीं तो कल एक वैल्यू उठेगी इनकी तरफ से भी, और ये भी बड़ा यहाँ पर जो है एक आपके सामने जो जो आपका प्रॉफिट है वो जनरेट करने में हेल्प करेंगे, यानी कि मार्केट से प्रॉफिट। स्टॉक्स काफ़ी अंडर वैल्यूड है मेरे ख्याल से, आप इनकी तरफ स्टडी करिए, ठीक है। गो डिजिट की जहाँ तक बात है तो एक कंक्लूजन बेस्ड अगर आप बनाएं तो अगर आपको प्लेटफॉर्म बेस्ड समझ में आ रहा है कि नहीं बॉस, गो डिजिट का जो ग्रोथ है सेल्स की वो बहुत ऊपर है, इसके साथ साथ अगर वो ऑपरेटिंग प्रॉफिट अभी नहीं बना पा रहा है तो बना लेगा, जिस तरीके से जोमेटो में हुआ, नहीं बना पाएगा तो प्रॉब्लम आएगी, बट अगर बना लिया तो ये स्टॉक्स मुझे बहुत अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है आगे चलकर। तो यस, ये आपका बहुत ही अच्छा सोचना है। और अगर आपको लगता है कि नहीं, प्रॉफिट बनाना इतना आसान नहीं है, ये कंपनी काफ़ी टाइम से काम कर रही है, अभी तक नहीं बना पाई, क्या आगे कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट बनाएगी? अगर आपका ये थिंक प्रोसेस है तो फिर आप थोड़ा सा यहाँ पर दूर रहिए, क्योंकि वो आपका जो स्टॉक का प्राइस है वो इतना महंगा है कि वास्तव में अगर ये बात सही निकली तो शायद एक ड्रॉप आपको जो है वो स्टॉक के भाव में देखने को मिल जाए, ठीक है। अभी हाँ और ना, या आप कह सकते हैं कोई अनुमानित बात आप नहीं रख सकते हैं गो डिजिट के बारे में, लेकिन हाँ वैल्यूएशन महंगी है। अगर आपको प्रॉब्लम वाकई में इस वैल्यूएशन से है तो फिर दूर रहना ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि यहाँ से और कितनी आप वैल्यू मांगेंगे, क्या स्टॉक का प्राइस यहाँ से डबल हो जाएगा? डबल होने का एक बड़ा रीज़न क्यों है? अच्छा, हो भी सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। होप बिल्ड अगर हुई तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि स्टॉक डबल हो जाए। सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, पचास हज़ार करोड़ की कंपनी बनेगी तो क्या बड़ी बात। एक यहाँ पर एक बड़ी बात तो है नहीं, इक्यावन हज़ार करोड़ की क्या कोई स्टॉक बना नहीं है जो न्यू एज कंपनी में लिस्टेड हो। तो ये भी पॉसिबल है कि यहाँ से ये स्टॉक डबल हो जाए, छः सौ रुपये पर आपको देखने को मिले, बट पॉसिबिलिटी कितनी है ये यकीन करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल। तो ये बात है। तो जिसको भी लग रहा है कि होल्ड करना चाहिए बिकॉज ऑफ टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म है और इनका काम ठीक ठाक समझ में आ रहा है, आगे ग्रोथ ये कर देंगे तो ठीक है।
अगर आपको लगता है कि स्टॉक का भाव गिरेगा तो वो एवरेज की जो थॉट प्रोसेस है वो आगे कहीं ना कहीं आपको रखनी भी चाहिए। तो ऐसा कुछ प्लान बनाकर आप चलिएगा। और जिसको लगता है कि नहीं बॉस मैं बाकी जो इंश्योरेंस कंपनी है उसके साथ रह लूँगा ज़्यादा बेहतर, तो आप फिर उधर की तरफ देखिए। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। यहाँ पर अभी कुछ भी नहीं है, आप देखें तो चार्ट पर आप देखें तो कुछ भी आपको एक कैंडल के अलावा देखने को नहीं मिलेगा, तो आप एक अनुमान नहीं लगा सकते। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। आपका क्या कहना है गो डिजिट के ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।